आज की कहानी है सौंदर्य और राक्षस। एक यात्री एक सुनसान जगह से होकर गुजर रहा था। उसने एक बड़ा सा किला देखा और वो कई दिनों से लगातार यात्रा कर रहा था, इसलिए बेचारा बहुत थका हुआ था। फिर उसने सोचा कि किले में रुककर थोड़ी देर आराम कर लिया जाए। वो किले के अंदर पहुँचा तो उसने देखा कि वहाँ की सभी बत्तियाँ जली हुई थी। पूरा किला जगमगा रहा था। वहाँ एक बड़ी सी मेज थी और उस पर बढ़िया बढ़िया खाना रखा हुआ था। यात्री ने चारों ओर देखा और उसे कोई भी दिखाई नहीं दिया। वो बेचारा ऐसे भी बहुत भूखा था, इसलिए अकेले ही खाना खाने बैठ गया। ये किला एक राक्षस का था और ये बात उसे पता नहीं थी।
ये किला एक राक्षस का था।
ये राक्षस देखने में बहुत ही डरावना था, लेकिन वो मन का बहुत अच्छा था। आने जाने वाले यात्रियों के लिए उसके किले में सारी सुविधाएँ थी, जो चाहे वहाँ रुक सकता था, लेकिन वो खुद कभी किसी के सामने नहीं आता था, क्योंकि उसे देखते ही सब डर कर भाग जाते थे।